यह वीडियो चाप्टर एट का पहला है साहर, उसमें हम देखेंगे के फिजिकल ओप्टिक्स क्या होती है और उसके बाद हम हाईजिन्स प्रिंसिपल और यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट दिसकस करेंगे फिजिकल ओप्टिक्स, ओप्टिक्स का मतलब होता है study of light, यह physics की एक important branch है, इसकी further दो branches है जिन में से एक physical optics है, फिजिकल ओप्टिक्स में हम light की physical properties पढ़ते हैं, light reflect करती है, diffraction और light waves की तरह बहेव करती है या पार्टिकल्स की तरह लाइट का बहेवियर और दूसरी ब्रांच है जिसमें हम लाइट को कंट्रोल करते हैं मुख्तलिफ इंस्ट्रुमेंट्स जैसे लेंजिस की मदद से और फिर हम उससे मुख्तलिफ डिवाइसे बनाते हैं टेलेस्कोप, माइक्रोस्कोप वगारा जि कि एजिसका नाइन में हम फिजिकल ऑप्टिक्स पढ़ेंगे याईडी डिवाइट की प्रॉपरटी जिस के लबटेक्स में हमने का कि हम देखेंगे कि लाइट किस तरह बहेव करती है तो लाइट के बाते हैं कि लाइट के इन्दर रिफ्लेकशन होती है लाइट किसी surface पर तो कुछ रिफ्लेक्ट जाती है कुछ उसके अनर से जाती है और इसके लावा और बहुत सारे behavior light के बारे में हमें पता हैं अब हमें एक निया behavior light का study करने लगे हैं जिसको कहते हैं diffraction diffraction में क्या होता है कि light जब एक बारीक surface किसी बारीक सी opening में से गजरती है या किसी किनारे के गिर्थ से गुजर रही है तो light हम क्या सोचते हैं किया करना चाहिए light को एक straight line में जाना चाहिए मगर ऐसा नहीं होता light straight line में नहीं जाती है जब इसमें से गुजरती है तो हर direction में भैल जाती है और इसी तरह जब वो किसी किनारे के पास से गुजरी होती है तो कुछ लाइट तो आगे चली जाती है मगर हर तरफ बेंड होती है तो कुछ लाइट इस किनारे से बेंड होके साइट पे भी चली जाएगी तो इस फिनॉम्मना को कहते हैं diffraction यह फिनॉमना है यह हमें physically नजर आता है चीजों में के diffraction होती है light waves diffract करती है अब यह क्यों diffract करती है अब साइंटिस को किस तरह एक्स्प्रें करते हैं तो diffraction को अब एक्स्प्रें करता है hygiene principle hygienic scientist का नाम था जिसने एक principle यह theory दी एक असूल बताया light के बारे में कि इस वज़ा से light diffract करती है वो हम पढ़ेंगे अगली slide में और उसके बाद हम यह बढ़ेंगे कि hygiene principle एक theory थी theory को हम scientifically experiment करके तजरबे करके साबित करतेंगे यह theory सही है यह गल एक scientist था young उसका नाम था उसने एक experiment के जिसको कहते है double slit experiment जो बहुत मशूर है इस experiment से थाबित हुआ कि वाकई light के अंदर diffraction का phenomenon हमें नज़र आता है तो फिर यह थाबित हुआ कि light diffract वाकई करती है और यह तीनों behavior waves के अंदर पाए जाते हैं हर तरह की waves reflect होती है और diffract होती है चुँके light के अंदर भी यह तीनों phenomena पाए जाते हैं इसका मतलब यह है कि light भी शायद एक wave है क्यूंकि light के बारे में यह confirm नहीं है कि यह wave है या particle है कोई चीज या particle हो सकती है या wave हो सकती है light जो है वो wave की तरह भी act करती है जैसे यह तीनों चीजें सब waves में होती है light में होती चीजेंस प्रिंसिपल को पढ़ने के लिए हमें यह पता होना चीजे कि wave front क्या होता है फर्स करें हमरे पर से एक light bulb है यह चारों तरफ light इसको हम on करते हैं और यह light waves इसमें से निकलती हैं अब यह जो sub light waves है यह एक ही वक्त में निकलना शुरू करती है तो इन sub light waves का हर हर point पे एक ही phase होता है अगर मैं ऐसे sub points के ऊपर एक line draw करो जो एक ही phase में है इस सफेर के गिर्थ तो मेरे पस spherical ball आ जाएगा क्यूंकि यह जो sub waves आगर मैं एक vertical line के ऊपर sorry horizontal line के ऊपर देखों यह time 0 है जिस पे हमने बलब on किया तो बलब में से waves निकलने शुरू हूई और यह sub waves एक phase में थी इसका मतलब है हर हर point पे उनका एक ही phase था इन सब का शुरू में 0 phase था फिर थोड़ी देर के बाद वो waves 90 degree पे गई तो हर हर अब यह अगर time time is equal to t1 है इसके उपर इन इन सब waves का एक ही phase है तो इन एक ही phase वाले points को अगर मैं cut करूँ एक surface डौँ करूँ जो इन सब एक ही phase वाले points को cut करी है तो मेरे पर इस बलब यह bulb सफरिकल है इसकी तीनो sorry three dimensions के अंदर waves निख रूई है तो सफरिकल बॉल्स आजएंगे मेरे पास इन सफरिकल बॉल्स को हम कहेंगे wavefront इसी तरह किसी भी wave के जो कोई भी surface जो इस वाले points को cut करती है जो एक ही phase में होते है ऐसी surface को wavefront के जरूरूरी निए कि वाले कि वाले सफरिकल है wavefront plane भी हो सकता है अगर हमारे पस एक source है जो plane waves generate कर रहा है तो उसके जो wavefronts होंगे वो plane होगे in fact अगर सफरिको हम बहुत दूर से देखें मसलन सूरज एक point source है और हम जमीन पे हैं तो सूरज असल में wavefront उसके circular होते मगर जमीन सूरज से बहुत दूर है तो जमीन क हाइजश principle यह कहता है कि अगर हमारे पस एक light source है जिसको हम primary source कहते हैं कोई भी wave source हो सकता है इस केस में हम light source consider करें यह waves generate कर रहा है और यह इसके wavefronts हैं हाइजश principle के मताबिक हर wavefront के उपर हर हर point एक secondary source होता है किस चीज का source होता है waves का हर point मजीद waves generate करता है चोटी चोटी waves जिन और चुँकि यह point source की तरह act करता है तो यह circulacy waves generate करता है यह है यह है हाइजश principle अब इसका मतलब क्या है इसके implications क्या है इसकी एक implication यह है कि अगर मैं इस point पर एक इस point को as wave source consider करूँ और मैं देखना चाहती हूँ कि मेरे एक खास time के बाद लेट सेकंड के बाद मेरा जो primary source है इसका अगला wavefront कहा होगा दो second के बाद wavefront किदर मेंचा होगा तो मैं क्या कर सकती हूँ मेरे बास एक formula है speed of light is equal to speed is equal to distance over time speed of light c होती है constant होता है इसको मैं उस time के साथ multiply करूँगी c को let's suppose मैंने 2 second के साथ multiply किया मेरे बास एक displacement आ गई तो अब इस radius का अगर मैं एक half circle draw करूँ इस इस तरह इस wavefront के ओपर हर हर point पे मैं उसी radius का half circle draw करूँ तो मेरे पस काफी सारे half circles आ जाजाएंगे यूं करके मैं इन सब half circles के ओपर एक tangent draw करूँ यह सब in phase होंगे तो मेरे पास अगला wavefront आ जाएगा मुझे यह पता चल जाएगा कि 2 second के बाद मेरे primary source का जो wavefront है वो इधर पहुंचा है तो इससे मैं एक तो यह पता कर सकती हूँ, wavefronts draw कर सकती हूँ, इसके इलावा hygiene principle की वजह से हमें पता जलता है कि slit के अंदर से wave bend किस तरह होती है अब क्या होता है कि अगर मैं इसी पूरी surface के आगे एक slit रख देती हूँ, एक surface रख देती हूँ, जसमें एक बारी ऐकसी opening है, तो अब इसके ओपर यह wavefronts पढ़ रहे हैं, इस wavefront का हर हर point एक निया wave source है, तो इस point पे भी एक निया wave source के तो पर वो act कर होता है, तो यह point क्या क होता है, वो एक wavelet का source के तूर पर act कर रहा हुता है, इसलिए हमें देखने में जाता है कि light उसमें से spread out करी है, bend करी है तो हमारे पर एक point source है, उसमें से wavefronts निकल रहे हैं, उसके आगे मैंने एक surface रख की जिसके अनर एक slit था wavefront के ओपर हर-har point as a secondary wavelet का source act कर रहा है, तो इस point क के ओपर जो wavefront आता है, वो भी secondary source बन जाता है वे वेवलेट के लिए और वो वेवलेट के जनरेट करता है, तो हमें लगता है कि इस source के में से जो, इस slip में से जो लाइक गुजरी है, वो बैंड हो रही है, अब एक के बज़ए में दो slits रख देती हूं, तो फिर क्या होता ह यहां पर एक slit थी, अब मैं कहते हूं, इसके थोड़ा नीचे एक और slit है, तो इसके साथ भी होगा, यहां पर जो wavefront का हिसा आ रहा है, उसके यूपर जो point है, उसको हम secondary source चंसेडर कर सकते हैं, यह भी wavelets जनरेट करेंगा, अब दो sources हैं, दोनों wavelets जनरेट करेंगा, एक दू destructively कप करेंगी, जब यह दोनों आपस में in phase होंगी, destructively जब out of phase होंगी, और इसके लावा कई ऐसी जगोंगी, जिस पे एक ही peak होगी, दूसरे की partially in phase होंगी, वगयरा वगयरा, मगर point यह है, कि यह आपस में interfere करेंगी, कुछ जोगा पे light की intensity जाद होगी, कुछ जोगा पे physically, हमें कैसी, यह light कैसी नजर आईगी, अफर मैंने आपको setup अभी बताया, यह दरसल यंग double slit experiment का setup था, और यह सबसे पहले, यंग, जो एक scientist था, उसने सोचा कि इस तरह का setup किया जा सकता है, कि एक point source के सामने, एक screen रखें, जिसके अंदर दो बारीक सी slits हों, फिर उसमें से light waves, secondary wavelengths के source के तोर पर act करेंगी, इंटरफेर करेंगी, और अगर वाकई hygiene principle सच है, कि अगर wave front के ओपर हर हर point secondary source act करता है, तो फिर अगर मैं इस screen के सामने, slits वाली surface के सामने, एक screen रखूँ, कोई भी screen हो सकती है, दिवार भी हो सकती है, चुंकि यह visible light है, तो फिर मज़े physically और constructive और destructive जो भी light की interference है, वो मज़े सामने नजर आनी चाहिए, मेरे पस कभी constructive interference के वज़े से जादा light आनी चाहिए, कभी कम light आनी चाहिए, कभी जादा कभी कम, इसरा मुझे bands नजर आनी चाहिए, तो उसने देखा तो वाकई ही ऐसा ही था, और आप इसको खुद भी करके करते हैं, अगर हम एक screen इसके सामने रखते हैं, तो हमें bands नजर आते हैं, center में एक band होता है, फिर उसके side पे bands होते हैं, जहां पर constructive हो रही होती है, वहां पर जादा bright light होती है, और light ऐस्ता ऐस्ता कोनों पर जाके fade होती जाती है, और बीच में destructive interference के वज़े से dark parts होते हैं, यंग's devil slit experiment का setup है, दो slips को मैंने A और B लेबल कर लिया, इनके बीच में distance D है, इसके सामने में एक screen लेती हूँ, length L के फासले पे, जिसके उपर में जो fringes होंगी, जो bright और dark spots हमारे बार्ट स्क्रीन के पर आते हैं, इसको हम fringe कहते हैं, वो हमें नजर आएंगी, A और B के exact center के सामने जो point है वो, उसको हम point O कहते हैं, और फिर हमें screen के लेते हैं, P, और हम कहते हैं, किस P के उपर bright fringe आएगी या dark fringe आएगी, यह पता करने के लिए, हमें इसके सिर्फ पता करना है कि, दोनों waves, A से जो wave निकल रहे हैं, और B से जो wave निकल रहे हैं, वो यहां पर constructively interfere करी हैं और उनकी frequency सेम हो, तो वो हमेशा in phase रहती है, इन दोनों waves की frequency सेम है, तो A और B, A से अगर मैं B पर एक perpendicular drop करूं, तो मेरे रहें एक ऐसी length आजाएगी, इस point D के बाद, कि D P और A P जो हैं, वो एक जितनी length है, जो length सेम है, तो यह दोनों आपस में constructively interfere करेंगी, अब सिर्फ एक चोटा सा point रहें गया, B से लेके D तक, यहां पर मुझे पता चल जाए कि कितनी wavelengths पूरी आरही है, तो मैं बता सती हूं कि total net effect constructive interference का है, या destructive interference का, मैं कहती हूं कि यह angle मेरे पस theta है, और यह BD length D sin theta के बराबर है, अगर मेरे पस whole numbers में wavelength हैगी, पूरी wavelength हैगी, या उसका multiple, तो फ बराबर होना चाहिए, whole multiple of lambda, m जो है वो मेरा, one, two, three, zero, one, two, three हो सकता है, geometrical इसका analysis अगर आप further करें तो, उसका पता जाता है, कि sin theta जो है वो, बराबर है, y over L के, y over L, y यह वाली height है, उस point zero से लेके P तक, और L इन दोरों के screens के बीच में distance है, यह हो जाएगा m lambda के बराबर, यानि y पराबर है m lambda L over d के, तो इस P point पे जो fringe आएगी, वो bright fringe, जो constructive interference होगी, जिसमें m जो होल नमबर होगा, वो इसके बराबर है, अगर हम dark fringe देखना चाहते हैं, तो m plus half हम कर सकते है, y पर बराबर होनी चाहिए, m plus half, ताकि वो फिर half wavelength के जाएगा, lambda L over d, इसी तरह, अगर मैं दो bright fringes के बीच में, या दो dark fringes के बीच में distance लेना चाहती हूँ, तो फिर मैं क्या कर सकती हूँ, y m, मैं कह सकती हूँ, y इस height के उपर है, तो इससे जो next fringe होगी, वो किस के उपर होगी, m plus one के उपर होगी, तो फिर मेरे पास आजएगा, मुझे थोड़ी सी space चाहिए यहाँ पर, यह y m है, यह m times lambda l over d है, और y m plus one, जो है वो, m plus one lambda l over d है, अगर हम इन दोनों को subtract कर दें, तो मेरे पास delta lambda आ जाएगा, दो bright या दो dark fringes के तरमयान, जो distance है, वो lambda l over d है, यह मेरे पास important relationship है, इससे क्या पता चलता है, कि मेरे पास सामने screen के उपर जो fringes आती है, उनके बीच में जो space होती है, वो इन दोनों screens के बीच में, जो displacement है, उन पर distance है, या फासला है, उस पर depend करी है, जो कि L है, और इन दो slits के बीच में, जो फासला है, d उसके ओपर depend करी है, तो अगर मुझे यह d पता हो, चोटा वाला, और मुझे l पता हो, तो फिर मैं, दोनो fringes के बीच में distance पता सकती हूँ, या अगर मुझे कोई फासला, इस पूरी चीज का क्या फायदा है, इसकी मतब से तो मैं measurements कर सकती हूँ, इसकी मतब से अगर मुझे wavelength किसी चीज की पता करनी हो, और मुझे बाकी सारे variables पता हो, तो मैं उसकी wavelength चेक कर सकती हूँ, तो इस जो मेरे पस fringes आती हैं, इसकी वज़े से हम बहुत सारे instruments बनाते हैं, optical instruments.